तो आप में से अगर कोई भी इस चैनल पर पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल एकन का अल पेश जरूर पेस्ट कर देना ताकि आप लोगों तक ऐसा डेली हिपप का अपडेट जाते रहे हैं टाइम टू टाइम तो अभी हम लोग बात कर लेंगे बंटाइ रेकॉर्स का आर्टिस्ट शेस भाई के बारे में तो भाई अपना आने वाला ट्रेक का वीडियो शूटिंग का थोरा सा पार्ट अप्लोड कर रहे थे आप लोग पहले देख लो और जिसके बाद अपने स्टोडी पे लिखेते पिक्चार पूरी बाकी है ये तो बस था टीजर और जिसके बाद लिखेते तो चलिए अभी हम लोग बात करेंगे रफ्तर भाई के बारे में तो जो डीजर चीराग डुबाई है उन्होंने वाइट हिल बीड्स का एक ओफिशियल पोस्टर अप्लोड करते हुए लिखे थे तो कल हम लोगों को रफ्तर भाई का जो ट्रैक आया था कालिकार उसका ओफिशियल रिमिक्स बर्शन देखने को मिल जाएगा तो अभी हम लोग बात कलेंगे हर्जस भाई के बारे में तो हर्जस भाई का जो इंड्रस्टी डीज आने वाला था जो की है भूक वो आचुका है योट्यूब पर और ट्रैक पे काफी सारे रैपर्स के नाम है जैसे की किंग भाई, बाद्शा भाई, मुफर भाई, मुफर भाई, कृष्णा भाई, यांगस टनर, सीदे मौत, सिकंदर पाजी, बिवाइन भाई जिनको की एक तरीके से शाउट आउट भी दीया गया है काफी सारे रैपर्स को और मसी स्टैन भाई के उपर बी शौट लिया गया है और लास्ट में एक लाही ने ऐसा लिखने में तेरा घर नहीं पूरा जनम जायेगा तो आप लोगों नेगा track सुन लिया तो track के उपर अपना opinion आप comment में दे सकते हो और अगर नई सुन तो link आप लोगों को मैं description में दे दूँँगा आप लोग जाके check कर लेना तो चलिए भी हम लोग बात कर लेंगे M.E.O. भाई के बारे में इट्स कमिंग सून तो कारा मार्नी के साथ M.E.O. का कोलाब लगता है बहुत जल्दी आने वाला है तो अभी देखते हैं वो कोलाब कब तक आता है